Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 53 for class tenth, विषय विज्ञान है। और ये worksheet आपके लिए ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है प्यारे बच्चों, उसमें हम चैप्टर फोर जो आपका है कार्बन एवं उनके यौगिक, उसको कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए बच्चों, आज की worksheet में क्या दिया गया है। आज हम इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर यानी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना इसकी प्रैक्टिस करेंगे। तो पिछली worksheet में हमने मीथेन के बारे में किया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले आप कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर अगर बनाएंगे तो आप जो है बहुत ही आसानी से इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बना सकती हैं। तो इसमें कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन है और हाइड्रोजन के पास अपना एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है ना। और क्या करेगा, हाइड्रोजन कार्बन के साथ सहसंयोजी आबंध बनाकर और इस तरह से एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेगा और अपना डुप्लेट जो है, अपना कक्ष जो है वो पूरा कर लेता है, क्योंकि हाइड्रोजन को तो केवल दो ही चाहिए। और हाइड्रो जो कार्बन है, कार्बन को कितने चाहिए बच्चों, कार्बन को आठ चाहिए, इसीलिए वो एक एक हाइड्रोजन का लेके और अपना जो है अष्टक पूरा कर लेता है। अब हम यहाँ पे प्रोपेन की संरचना बनाएंगे और आप साथ साथ बनाओगे बच्चों, ठीक है। प्रॉप का मतलब होता है तीन कार्बन। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे तीन कार्बन की संरचना ऐसे बना देंगे। तो ये तीन कार्बन बन गए और हर एक कार्बन के साथ जो है क्या लगा देंगे हम, हाइड्रोजन लगा के उसकी जो, जो उसकी आबंध हैं वो हम उसके पूरे कर देंगे। तो इस तरह से ये बन गया आपका प्रोपी प्रोपेन, ठीक है। प्रोपेन का मतलब क्या है, इसमें सिंगल सिंगल आबंध रहेंगे। अब हम बनाएंगे इसकी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना। तो बच्चों आप साथ साथ बनाइएगा इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना, क्योंकि हम फिर उसको क्लियर करेंगे। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं इसकी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना। तो देखिए इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाने के लिए हम तीन कार्बन जो है ऐसे लगा लेते हैं। हर एक कार्बन एक एक जो इस तरह से आबंध है उसका मतलब है दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग है, ठीक है। तो हम कार्बन के जो चार चार इलेक्ट्रॉन है पहले वो पूरे कर दे, जो इलेक्ट्रॉन है वो लिख देते हैं हर एक के चार चार। तो ये हमने हर एक के चार चार लिख दिए। अब हम ले लेते हैं हाइड्रोजन को। तो हर एक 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 इलेक्ट्रॉन किसका रहेगा, हाइड्रोजन का रहेगा। और इस तरह से आप क्या करेंगे, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन भी साथ में दिखा देंगे बच्चों। थोड़ा स्पेस कम है इसीलिए आप जो है बहुत अच्छे से करना, क्लियर। अब ये हो गया। अब हाइड्रोजन के दो दो पूरे कर लीजिए, एक कार्बन के साथ वो क्या बनाएगा, जो है सहसंयोजी आबंध बना के और अपना पूरा कर लेगा। तो ये हो गया हाइड्रोजन का कंप्लीट जो है, ये हाइड्रोजन यहाँ पे आ जाएगा ना, एक हाइड्रोजन, तो ये इसने पूरा कर लिया, ठीक है। अब इसी तरह अगर हम देखें यहाँ पे कार्बन के, तो कार्बन के क्या हो जाएंगे, दो इसके ये हो गए, एक इसके साथ हो गया चार, और दो ये वाले और दो ये वाले, आठ।
इसी तरह इस वाले कार्बन के दो और ये हो जाएंगे दो इसके और दो इसके और ऐसे ये वाले। बच्चों आप जब करोगे ना खुद से तो बहुत ध्यान से, तो आप खुद जो है इसको कर सकते हो बहुत आसानी से। अभी आपको लग रहा होगा ये बहुत वैसा हो गया, लेकिन आप जब एक एक करके लिखोगे तो बहुत आसान है। तो आप इसको इस तरह से ड्रॉ कर लोगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, अब हम इसको क्लियर करेंगे तो वीडियो पॉज करके आप इसको कर लीजिए। नेक्स्ट हम करेंगे एथीन के बारे में। तो एथीन का मतलब क्या है, इसके अंदर जो है क्या है, द्विआबंध है। तो एथीन में द्विआबंध है, तो इसमें देखिए इस तरह से ये स्ट्रक्चर बनता है। इसका फॉर्मूला होगा C two H six, C two H four, ठीक है। तो सी टू एच फोर जो है तो इस हर एक कार्बन के साथ कितने आबंध रहेंगे, दो दो आबंध रहेंगे हाइड्रोजन के साथ। क्लियर। उसके बाद आप इसी तरह से हर एक के साथ कार्बन का इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन शो करके और बीच में क्या आ जाएंगे, दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी आएगी, तभी जो है द्विआबंध बनता है। अब हम इसमें करेंगे प्रोपीन की संरचना। तो प्रोपीन की संरचना के लिए सबसे पहले हम इसका फॉर्मूला लिख लेते हैं। इस तरह से ये बनेगा। बस हमें एक बार ये लिखने के बाद तो बहुत आसान है, फिर तो हम आसानी से उसको बना सकते हैं। ये हो जाएगा हमारा प्रोपीन सी थ्री एच सिक्स जिसका फॉर्मूला है। अब बहुत आसान है। अब हमने लिख लिए बच्चों इस तरह से तीन कार्बन और तीन कार्बन के साथ हर एक के साथ अब हमें देखो बीच में यहाँ पे दो आबंध दिखाने हैं ना, तो बीच में अब आप क्या करेंगे, अब आप जो है दो इलेक्ट्रॉन बीच में लिखेंगे, ऐसे दो इलेक्ट्रॉन बीच में दिखा दीजिए। इसके चार हो गए, इसके एक दो तीन और एक इसके साथ आ जाएगा, एक इसके साथ और तीन इसके अपने। अब आप ले लीजिए हाइड्रोजन को। अब इसके साथ देखिए, इसके साथ एक हाइड्रोजन, इसके साथ एक हाइड्रोजन लगेगा, एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का, एक इसका, एक इलेक्ट्रॉन इस वाले का, एक इसका, एक इसका और एक इसका, ठीक है ना, हो गए। अब इसके साथ एक एक लिख दीजिए हाइड्रोजन हर एक के साथ, जैसा यहाँ पे बन गया ना बस सेम उसी तरह से उसको ऐसे बना देना है। हाइड्रोजन के दो, इस हाइड्रोजन के दो, इसके दो, इसके दो, इसके दो और ये इसके भी। अब कार्बन की बात करें तो कार्बन के भी कर लेते हैं। अब कार्बन में क्या करेंगे, दो ये हो गए इसके, चार तो इसके देखो अपने हैं चार, और चार तो ये अपने हो गए ना इस वाले के, और पाँच छः इसके साथ जो हाइड्रोजन है उन्हीं को लेना, ठीक है। एक तो इसके हो गए, और उसके बाद अगर हम इस वाले के देखें तो इस वाले में देखिए एक दो, ठीक है, और पाँच छः और चार ये इधर हैं। और थर्ड वाले के अगर हम देखें बच्चों तो थर्ड वाले के ये हो जाएंगे ऐसे करके, ये जो है थर्ड वाले के आठ हो गए। इस तरह से आपको इसकी संरचना बना देनी है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, तो वीडियो पॉज करके कर लीजिए।
नेक्स्ट है एथाइन। एथाइन के केस में देखिए, एथाइन का फॉर्मूला क्या होता है, सी टू एच टू, ठीक है। अब सी टू एच टू का मतलब क्या है, यहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में कितने आबंध हैं, तीन आबंध हैं। एथाइन है ना, आइन, तो तीन आबंध हो गए और एक के साथ एक एक जो है क्या लगा दिया, हाइड्रोजन लगा दिया और इस तरह से फिर इसको जो है हमने पूरा कर दिया। छः और ये दो आठ, और इसी तरह इसके छः और ये दो आठ, ठीक है। तो बहुत आसान है। अब करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड का पहले बना लीजिए, ये बन गया कार्बन डाइऑक्साइड। अब एक कार्बन लगाइए, एक ऑक्सीजन और एक ये लगाइए, ठीक है। अब देखिए कार्बन में क्या होता है, यहाँ पे कर दे रहे हैं कार्बन में दो और चार जो है बाहरी कक्ष में चार इलेक्ट्रॉन और ऑक्सीजन में दो और छः, बाहरी कक्ष में छः, इसको दो ही तो चाहिए पूरे करने के लिए, तो ये इसीलिए कार्बन के साथ दो के साथ आबंध बनाएगा, बाकी दो को बिल्कुल नहीं छे, बाकी चार को ये बिल्कुल हाथ नहीं लगाने देगा, ठीक है। ये चार इसके बिल्कुल अलग हैं, इन दो से मतलब है क्योंकि दो के साथ ही ये बॉन्डिंग करने वाला है। इसी तरह यहाँ पे भी ऑक्सीजन के ये हो जाएंगे छः। अब देखिए कार्बन के लगा लेते हैं, तो कार्बन के क्या होंगे, अब अगर हम देखें तो कार्बन के भी दो इधर कर लेगा कार्बन, दो कार्बन के पास तो हैं ही चार ना, तो दो इस ऑक्सीजन के साथ और दो इस ऑक्सीजन के साथ, तो जैसे हमने ये बनाया बिल्कुल सेम वैसे ही। तो ऑक्सीजन के छः तो अपने थे, दो इसने इसके साथ कर लिए, इस ऑक्सीजन के छः अपने थे, दो इसके साथ कर लिए, ठीक है। अब अगर हम बात करें किसकी, कार्बन डाई कार्बन की, तो कार्बन जो है ये इसके साथ, इसके कार्बन के देखो चार तो अपने हैं और दो दो ऑक्सीजन से ले लिए, इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड की संरचना बन जाएगी, ठीक है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड की संरचना हो गई। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम साइक्लोपेंटेन। साइक्लोपेंटेन का फॉर्मूला है सी फाइव एच टेन, यानी पाँच कार्बन के साथ दस हाइड्रोजन लगी हुई हैं। इस तरह से इसकी संरचना बन जाएगी, ठीक है। ये हमने पिछली worksheet में भी किया था और हर एक के साथ जो है दो दो हाइड्रोजन आ जाएंगे बच्चों। तो यहाँ से आप इसको बहुत ही आसानी से कर सकते हो। अब इसी तरह हम बेंजीन की संरचना सीखेंगे। देखिए बेंजीन की संरचना में इसका फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। तो इसको हम कैसे बना सकते हैं, इसको हम कुछ इस तरह से बनाएंगे, ये वाले, ठीक है। इसके बीच में एक एक क्या होता है, द्विआबंध होता है और हर एक कार्बन के साथ ये क्या बनी होती है, एक एक हाइड्रोजन लगा होता है आबंध को पूरा करने के लिए। तो ये लगी हुई है हाइड्रोजन। अब सी सिक्स एच सिक्स की रचना करनी है तो देखिए छः कार्बन लिख लीजिए, बहुत आसान है, ये हमने छः कार्बन लिख लिए। अब कार्बन के साथ अब देखो मान लीजिए ये नंबर वन कार्बन हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं, तो ये हमारा नंबर वन कार्बन है, ठीक है। अब इस कार्बन के पास जो है दूसरे कार्बन, ये दूसरे नंबर का कार्बन है, तो बीच में द्विआबंध है, द्विआबंध है तो हमें दो इलेक्ट्रॉन यहाँ बनाने पड़ेंगे, ये तो हो गया। उसके बाद फिर क्या है, सिंगल है, देखिए हम कलर चेंज करके करते हैं। उसके बाद ये सिंगल है तो ये हमने इसके साथ ये सिंगल बना लिया। उसके बाद फिर से डबल है तो इस वाले के साथ फिर से डबल आ जाएगा, फिर से सिंगल है तो यहाँ सिंगल, डबल है तो यहाँ डबल और सिंगल है तो यहाँ सिंगल। अब क्या करेंगे, ये हमने कर लिया। अब हम करेंगे हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन लिखेंगे। तो हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन जो है वो देखिए, अब एक दो तीन तो इसके हो गए, एक ये हाइड्रोजन के साथ करेगा, कलर चेंज करते हैं, एक हाइड्रोजन के साथ ये हो जाएगा, ठीक है। इसमें देखिए हाइड्रोजन के साथ जो है पहले हम कार्बन, एक एक तो कार्बन का बचा हुआ है, तो एक एक हम कार्बन का और लगा लेते हैं पहले, ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ये एक एक कार्बन, अब हर एक कार्बन के हमने चार चार लिख लिए हैं, पूरे चार होने चाहिए ना, तो चार चार लिख लिए। अब हम हाइड्रोजन का लगाएंगे, तो हर एक कार्बन के साथ एक एक जा रही है हाइड्रोजन, तो एक एक हाइड्रोजन बच्चों यहाँ थोड़ा स्पेस कम है तो एक एक हाइड्रोजन हमने लगा ली, छः हाइड्रोजन हो गई ना हमारी। अब बस काम हो गया, इनके साथ एक एक हाइड्रोजन और लिख दीजिए, ठीक है। हमने इसको पूरी तरह से अब सजा दिया। बस अब हमें इसको गोले करने हैं, तो गोले करने के लिए हम ये वाला कलर ले लेते हैं। अब देखिए हाइड्रोजन के दो, हाइड्रोजन के दो, हाइड्रोजन के दो, ये ये हैं इधर वाले और ये दो, ठीक है। ऐसे ये हाइड्रोजन के पूरे हो गए। अब बात कर लेते हैं हम किसकी, कार्बन की। अब कार्बन देखो, कार्बन के पास चार तो अपने थे बच्चों, चार कौन से कौन से, एक तो दो तो ये हो गए, और देखो ये वाले दो, ये वाले तीन और ये चार, तो चार तो इसके अपने, एक इसने इससे ले लिया, एक ये इधर आएगा, पकड़ना तो इसको सभी को एक साथ पड़ेगा ना, एक दो तीन चार पाँच छः और दो ये हो गए आठ। अब देखो काउंट करके देखो, अभी पहले गोले के काउंट करो कि कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ हो गए ना। बस अब इस कार्बन के साथ जो जो जुड़ा हुआ है उन सबको जो है घेरे में ले आओ। अब देखो इस कार्बन के साथ, हाँ इस कार्बन के साथ ये वाले, अब देखो एक दो तीन चार ये जुड़ गए। उसके बाद नीचे आओ, अब इस कार्बन के साथ भी इसकी दोस्ती है, इसके साथ इस वाला इलेक्ट्रॉन, अब इस हाइड्रोजन के साथ भी इसकी दोस्ती है ना, तो एक दो तीन चार पाँच छः और इस हाइड्रोजन के साथ ये वाली, ठीक हो गया। अब इसी तरह इसके साथ ये वाला है और इसके साथ चार के साथ इसकी दोस्ती है और इसके साथ ऐसे, तो ऐसे ही आप इसमें कंप्लीट कर लेंगे बच्चों। जब आप खुद से करेंगे तो बहुत अच्छे से कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो है ऐसे बनाते हुए कन्फ्यूज़न होता है, लेकिन फिर भी मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको इसको क्लियर कर सकूं, ठीक है। सो इस तरह से आप इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो ये थी आपके आज की साइंस की worksheet. I hope सभी बच्चों को क्लियर है। फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.